तो आज का वीडियो है Class 12th के बच्चों के लिए एनसीईआरटी बुक का Chapter - 5 INDIGO. तो चलिए पढ़ते हैं। तो आप लोग अभी तक समझ चुके होंगे कि आज हम लोग INDIGO Chapter करने वाले हैं। ये Class 12th के एनसीईआरटी बुक का Chapter नंबर 5 है। लुइस फिशर ने इसे लिखा है और इंडियन <clears throat> स्ट्रगल मूवमेंट के टाइम का ये एक बहुत ही बड़ा, अ, गांधी जी के लाइफ का सक्सेस रहा था, one of the earliest success रहा था INDIGO से रिलेटेड एक मूवमेंट चंपारण में। तो आज हम लोग इसका हाफ पार्ट ही करने वाले हैं क्योंकि हाफ हम लोग सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे, काफ़ी बड़ा Chapter है, तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं स्टार्ट करता हूँ आपको बताना कि आखिर इस कहानी में है क्या। व्हेन आई फर्स्ट विजिटेड, जो नरेटर हैं वो क्या कहते हैं, when I first visited Gandhi ji in 1942 at his ashram in Sevagram in central India. 1942 में जब पहली बार मैं उससे मिला, महात्मा गांधी से, सेवाग्राम में, केंद्रीय भारत में, सेंट्रल इंडिया में, उन्होंने कहा मैं तुम्हें बताऊंगा कि ऐसा कैसे हुआ, और मैंने डिसाइड किया, I decided to urge the departure of the British, it was in 1917। मैंने डिसाइड किया कि ब्रिटिश को अर्ज करूं कि वो जाएं, ठीक है, और इट वाज इन 1917, ये 1917 की घटना है। He had gone to the December 1916 annual convention of the Indian National Congress Party in Lucknow. तो लखनऊ में 1916 का जो सालाना मीटिंग होता है, एनुअल जो कन्वेंशन होता है, अ, कांग्रेस का, वो वहाँ पर गए हुए थे। वहाँ पर टोटल 2301 डेलीगेट्स थे, कई विजिटर्स भी थे। <clears throat> ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग्स, प्रोसीडिंग्स के दौरान, अ, गांधी जी रिकाउंटेड, याद किए कि एक पिजांट आया था उसके पास, एक किसान आया था उनके पास, looking like any other peasant in India, जो एक आम किसान की तरह ही लग रहा था, गरीब था, परेशान था। उसने कहा था कि I am Rajkumar Shukla and he was from Champaran and he wanted Gandhi ji to come to his district Champaran. Gandhi ji had never heard of the place, कभी सुना भी नहीं था इसके बारे में। It was in the foothills of the towering Himalayas near the kingdom of Nepal. तो नेपाल के किंगडम के पास हिमालय की तराई में ये जगह बसा था। अंडर एन एंशिएंट अरेंजमेंट, एक बहुत ही पुराने व्यवस्था के अंदर Champaran peasants were share croppers. वो क्या थे? शेयर क्रॉपर्स थे, यानी जो भी वो खेती करते थे उसमें शेयर देना होता था। Rajkumar Shukla was one of them, वो भी उनमें से एक थे। He was illiterate but resolute, वो इलिटरेट थे लेकिन अपने बात के पक्के थे, थोड़ा, अ, रिजोल्यूट टाइप के आदमी थे। He had come to the Congress session to complain about the injustice of the landlord system in Bihar. Congress session में वो बिहार में लैंडलॉर्ड सिस्टम के अंदर जो कंप्लेन था उनका वो बताने आए थे। And somebody had probably said speak to Gandhi. किसी ने उनसे कहा कि गांधी से बात करो। Gandhi told Shukla he had an appointment in Kanpur, it's Kanpur, written Kanpur, and was also committed to go to other parts of India. मेरी एक अपॉइंटमेंट कानपुर में और फिर मुझे इंडिया के दूसरे पार्ट्स में भी जाना है। शुक्ला हर जगह उनके साथ गए, बिना उनके इनविटेशन के वो उनके साथ लगे रहे। फिर गांधी जी अपने आश्रम लौटे Ahmedabad. Shukla followed him to the ashram. For weeks he never left Gandhi side. वो कभी भी गांधी जी के बगल से नहीं हटे। Fix the date, fix the date, he begged. गिड़गिड़ाते रहे, प्लीज़ कोई डेट फिक्स कर दीजिए। इस शेयर क्रॉपर के टेनेसिटी और स्टोरी से इम्प्रेस होकर गांधी जी ने कहा कि मुझे कलकत्ता जाना है किसी किसी तारीख पे जो भी था। Come and meet me and take me from there. आओ मुझसे मिलो और मुझे ले चलो वहाँ अपने साथ। महीनों बीत गए। शुक्ला जो थे वो बैठे हुए थे on his haunches at the appointment spot in Calcutta. अपने कंधे झुकाए निराश से कलकत्ता में बैठे हुए थे जहाँ पर मीटिंग होने वाली थी। व्हेन गांधी अराइव्ड, जब गांधी जी आए, he waited till Gandhi was free. वो वेट किए जब तक गांधी जी फ्री न हो गए। Then the two of them boarded a train और महात्मा गांधी अपने बात के अनुसार उनके साथ चल पड़े ट्रेन पर बैठकर। There Shukla led him to the house of a lawyer named Rajendra Prasad. नाम सुनकर तो समझ ही गए होंगे आप, Rajendra Prasad, who later became president of the Congress Party of India and obviously the first president of India. Rajendra Prasad was out of town, but the servants knew Shukla was as a poor yeoman. एक गरीब किसान के रूप में राजेंद्र प्रसाद के नौकर जानते थे कि ये शुक्ला कौन है। Who pestered their master to help the indigo sharecroppers, जो उनके मालिक को परेशान करता है INDIGO शेयर क्रॉपर्स की मदद के लिए। तो उन्होंने उसे बाहर ही रहने को कहा अपने कंपेनियन गांधी के साथ और समझा कि ये भी दूसरा किसान है। लेकिन गांधी जी को वहाँ के कुएँ से पानी निकालने की भी छूट नहीं मिली, क्योंकि अगर कुछ भी बूंद पानी उनके बाल्टी से गिर जाता तो पूरा कुआँ दूषित हो जाता। अब वो कैसे जाने कि गांधी अनटचेबल नहीं थे। गांधी जी ने डिसाइड किया कि वो पहले मुजफ्फरपुर जाएँगे, जो चंपारण के रूट में ही था, ताकि उन्हें पूरा इन्फॉर्मेशन मिल सके इस कंडीशन के बारे में। Shukla was capable of imparting, Shukla बता सकते थे उन्हें। He accordingly sent a telegram to Professor J B Kripalani, बहुत बड़े नाम है, जे बी कृपलानी को उन्होंने एक टेलीग्राम भेजा।
जो उस समय मुजफ्फरपुर आर्ट्स कॉलेज में थे, ठीक है, और जिससे मुलाकात टैगोर शांति निकेतन में हुई थी महात्मा गांधी की। ट्रेन मिडनाइट को आता है, आधी रात हो जाती है। फिफ्टीन अप्रैल 1917 कृपलानी वेट कर रहे थे स्टेशन के पास अपने ढेर सारे स्टूडेंट्स के साथ। गांधी जी जो है फिर वो दो दिन वहीं रहते हैं प्रोफेसर मलकानी के घर में, वो एक टीचर थे गवर्नमेंट स्कूल में। तो ये एक ऑर्डिनरी चीज़ था उन दिनों। गांधी जी कमेंट करते हैं कि एक गवर्नमेंट प्रोफेसर एक मेरे जैसे इंसान को अपने यहाँ रख रहा है। In smaller localities the Indians were afraid to show sympathy for advocates of home rule. यानी जो होम रूल को एडवोकेट करते हैं इंडियंस, उन्हें सिंपैथी नहीं देते और उन्हें वहाँ रखा गया, ये बड़ी बात थी। गांधी जी के अराइवल का न्यूज़ हर तरफ फैल चुका था। Of the nature of his mission spread quickly through Muzaffarpur to Champaran. Sharecroppers from Champaran began arriving on foot. Champaran से पैदल शेयर क्रॉपर्स आने लगे, ठीक है, जिस भी तरह से वो आ पाएँ अपने इस चैंपियन को देखने के लिए। Muzaffarpur lawyers called on Gandhi to brief him. Muzaffarpur के वकीलों ने गांधी जी को बुलाया इस चीज़ पर ब्रीफ करने के लिए। They frequently represented peasant groups in court. वो अक्सर पिजांट ग्रुप्स को कोर्ट में रिप्रेजेंट किया करते थे और उन्होंने कहा कि ये ये केसेस हैं और साइज ऑफ their फी के बारे में बताया कि हम इतना फ़ी लेते हैं। Gandhi ji chided the lawyers for collecting big fee from the sharecroppers. बुरी तरह डांट लगाई गांधी जी ने कि आप शेयर क्रॉपर्स इतना बड़ा फ़ी लेते हैं। फिर उन्होंने कहा, I have come to the conclusion that we should stop going to law courts. मैं इस नतीजे पर पहुंच-, पहुंचा हूं कि हमें अब कोर्ट नहीं जाना है। Taking such cases to the courts does little good. ऐसे केसेस को अगर कोर्ट ले जाएं तो कुछ फ़ायदा नहीं है। Where the peasants are so crushed, किसान इतने दबे कुचले हैं, इतने डरे हुए हैं कि लॉ कोर्ट्स यूजलेस है। रियल रिलीफ तो तब होगा जब उन्हें इस डर से छुटकारा दिलाया जाए। ज़्यादातर जो एरेबल लैंड है, खेती के लायक ज़मीन है चंपारण डिस्ट्रिक्ट में, वो डिवाइडेड है लार्ज स्टेट्स में जो अंग्रेज़ों के हैं और वहाँ पर इंडियन टेनेंट्स काम करते हैं, यानी इंडिया के जो किसान रेंट देकर काम करते हैं ज़मीन पर। चीफ कॉमर्शियल क्रॉप क्या है? INDIGO. लैंडलॉर्ड जो हैं वो कंपेल करते हैं, फोर्स करते हैं सारे टेनेंट्स को कि वो प्लांट करें थ्री ट्वेंटियथ और fifteen percent of their holding with indigo. जितनी भी ज़मीन है fifteen percent should be planted with indigo and surrender the entire indigo harvest as rent, और the 15% of the total indigo harvest must be submitted to them as rent. ये एक लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट था जो चलता आ रहा था। Presently the landlords learn that Germany had developed synthetic indigo. अब जम-, जमींदारों को पता चला कि जर्मनी ने तो सिंथेटिक INDIGO बना लिया है। They thereupon obtained agreements from the sharecroppers to pay them compensation for being released from the 15% arrangement. अब इस बात को जानकर कि अब उनका INDIGO बिकेगा नहीं, तो उन्होंने शेयर क्रॉपर्स को कहा कि 15% के अरेंजमेंट से छुटकारा पाने के लिए तुम्हें हमें कॉम्पेंसेशन देना होगा। शेयर क्रॉपिंग अरेंजमेंट्स जो थे तो ये शेयर क्रॉपिंग अरेंजमेंट जो था वो किसानों के लिए थोड़ा तकलीफदेह था और कई ने विलिंगली साइन कर दिया। जिन्होंने विरोध किया, लॉयर्स रखे, लैंडलॉर्ड्स ने थग्स रखा, चोर डकैत बदमाश रखा उन्हें डराने धमकाने के लिए। मीनवाइल जो इन्फॉर्मेशन था सिंथेटिक INDIGO का वो भी गरीब किसानों तक, अनपढ़ किसानों तक पहुंच गया जिन्होंने साइन किया था, और अब वो अपना पैसा वापस चाहते थे कि ज़मींदारों ने तो हमें फंसाया है क्योंकि अब तो INDIGO बिकेगा नहीं, इसलिए वो अपना ये सिस्टम ख़त्म करना चाहते हैं। अब INDIGO वो खरीद कर करेंगे क्या, खरीद कर मतलब रेंट के रूप में लेकर, ठीक है। At this point Gandhi arrived in Champaran. उन्होंने फैक्ट्स को समझने की कोशिश की। पहले उन्होंने सेक्रेटरी से मुलाकात की जो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स एसोसिएशन के सेक्रेटरी थे। सेक्रेटरी ने उन्हें कहा कि वो उसे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकते क्योंकि वो एक आउटसाइडर है। गांधी जी ने आंसर दिया कि वो कोई आउटसाइडर नहीं है। नेक्स्ट गांधी जी ने British official commissioner of the Tirhut division उसे बातचीत की जिसमें चंपारण डिस्ट्रिक्ट पड़ता था। अब कमिश्नर जो थे उन्होंने गांधी जी को रिपोर्ट किया, प्रोसीडेड टू बुली मी। ठीक है, गांधी जी रिपोर्ट करते हैं, उसने रिपोर्ट नहीं किया, गांधी जी ने रिपोर्ट किया कि कमिश्नर जो था वो उनके साथ बुरा व्यवहार करने लगा and advised me to forthwith to leave Tirhut, कि तिरहुत डिवीजन से चले जाओ। गांधी जी नहीं गए। Instead to he proceeded to Motihari, वो मोतिहारी चले गए जो चंपारण का कैपिटल था। कई लॉयर्स उनके साथ थे। रेलवे स्टेशन पर ढेर सारे लोगों ने गांधी जी से मुलाकात की। वो घर गए और उसे अपना हेडक्वार्टर बनाया और इन्वेस्टिगेशन शुरू किया। एक रिपोर्ट आया कि एक पिजांट जो है उसे बहुत बुरी तरह ट्रीट किया गया है बगल के गांव में। गांधी जी ने जाने का और उससे मिलने का फैसला किया। अगले सुबह वो वहां चल पड़े हाथी के पीठ पे बैठकर। वो ज़्यादा दूर गए भी नहीं थे कि पुलिस सुपरिटेंडेंट का मैसेंजर आया और उन्हें रास्ते में ही रोक देता है और कहता है कि तुम वापस लौट जाओ, तुम्हें आगे जाना अलाउड नहीं है। गांधी जी ने कहा, the messenger drove Gandhi home where he served him with an official notice to quit Champaran immediately. ठीक है, तो आज हम लोग यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट वीडियो आप ज़रूर देखें ताकि ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो सके और आप कमेंट्स ज़रूर करें ताकि मैं और इम्प्रूवमेंट ला सकूं अपने लेक्चर्स में। Thank you.